नमस्कार दोस्तों, आज हम देखेंगे famine commissions during British period. तो देखिए, एक बात आप अपने माइंड में क्लियर कर लीजिए कि ब्रिटिशर्स की जो नीति रही है वो है पोस्टमार्टम की, कि पहले फेमिन होने दो, बाद में हम कमीशन या कमेटी बिठाएंगे, उसके रीज़न फाइंड आउट करेंगे, फिर हम देखेंगे कि हम कुछ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। जो मेजर कमीशन और कमेटीज़ हैं वो है Colonel Braid committee, Campbell commission 1866, Strachey commission 1880, Lyall commission 1896, McDonnell commission 900 and John Woodhead committee. First committee थी कर्नल बेयर्ड कमेटी। 1860-61 में फेमिन कहाँ पे स्ट्रक करा? दिल्ली और आगरा रीजन में। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोगों को इफेक्ट करा इसने। अब गवर्नमेंट ने क्या करा कि कर्नल बेयर्ड की चेयरमैनशिप में एक कमेटी गठित करी और उनको बोला गया कि आप क्या करो, आप कॉज इन्वेस्टिगेट करो कि ये हुआ क्यों। इस कमेटी ने अपना जो काम है वो ठीक तरीके से नहीं करा और कोई भी सिग्निफिकेंट रिकमेंडेशन नहीं दी, इसलिए गवर्नमेंट ने कोई भी स्पेसिफिक जो एक्शन नहीं लिया और फेमिन के जो कारण थे वो वैसे के वैसे रहे। अब इस वजह से आने वाले टाइम में इंडिया में बहुत सारे फेमिन आएंगे। नेक्स्ट कमीशन है Campbell Commission 1866। अभी 1865 और 66 में फेमिन कहाँ पे स्टक करा? उड़ीसा, बंगाल, बिहार, मद्रास। अब ये फेमिन बहुत ज़्यादा बड़ा था, इसमें करीबन 20 लाख लोग मारे गए, 10 लाख लोग सिर्फ उड़ीसा में ही मारे गए, इसलिए इस फेमिन को स्पेसिफिकली उड़ीसा का फेमिन बोला जाता है। अब गवर्नमेंट ने क्या करा कि इस फेमिन के बाद जॉर्ज कैम्बल की चेयरमैनशिप में एक कमीशन गठित कर दिया कि हमें बताइए कि हमें क्या करना चाहिए। पहले ब्रिटिशर सोचते थे अगर फेमिन आ जाता है कहीं पे भी तो लोग एक दूसरे की हेल्प करें, गवर्नमेंट की कोई ड्यूटी नहीं बनती है इसमें। तो इस कमीशन ने यह बोला कि पहले आप अपनी सोच को इंप्रूव करो, गवर्नमेंट को ही एक्शन लेना पड़ेगा और गवर्नमेंट को ही रिलीफ प्रोवाइड करना पड़ेगा। इस कमीशन ने बोला कि गवर्नमेंट को मनी बारो करनी चाहिए, किसके लिए? रेलवे और नहरें बनाने के लिए, कि आपकी एग्रीकल्चर जो है वो इम्प्रूव नहीं हो रही है। अगर आप अच्छी कनेक्टिविटी दोगे और अच्छी जो इरिगेशन फैसिलिटी दोगे तो आपकी एग्रीकल्चर जो प्रोडक्शन बढ़ेगी और ऐसे फेमिन में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। इस कमीशन ने बोला कि डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी सेटअप करो कि वो सबकी जान बचाए अपने डिस्ट्रिक्ट में। आज भी ऐसे हो रहा है। देखिए, अब कोरोना वायरस का टाइम चल रहा है, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वही पूरे डिस्ट्रिक्ट को कंट्रोल कर रहा है और सारे डिस्ट्रिक्ट को मैनेज कर रहा है। ये ब्रिटिशर्स के टाइम से चला आ रहा है। अब नेक्स्ट कमीशन है Stretchy Commission. तो देखिए, फेमिन रुक नहीं रहे हैं क्योंकि अच्छी तरह कोई एक्शन ले ही नहीं रहा है। 1876 और 78 में बहुत बड़ा फेमिन स्ट्रक करा, कहाँ पे? मद्रास, बॉम्बे, उत्तर प्रदेश और पंजाब में। इसमें 50 लाख लोग मारे गए एक सिंगल ईयर में। देखिए कितना बड़ा था। इस फेमिन की वजह से एक चीज़ तो पूरी क्लियर होगी कि जो गवर्नमेंट की फेमिन मशीनरी है वो इनएडिक्वेट और इनएफिशिएंट है, गवर्नमेंट अच्छी तरह काम नहीं कर रही, इसीलिए 50 लाख लोग एक साल में मारे गए।
अभी 1880 में लॉर्ड लिटन ने एक कमीशन अपॉइंट करा, किसकी चेयरमैनशिप में? रिचर्ड Stretchy की। तो इनको बोला गया कि अब आप क्या करो कि एक पूरा का पूरा डिटेल रिपोर्ट तैयार करो, डिटेल सजेशंस प्रोवाइड करो कि हमें प्रिवेंटिव मेयर लेने हैं। अब गवर्नमेंट कुछ एक्शन में आने लगी कि हम अब क्या करेंगे कि फेमिन आने से पहले ही उसके प्रिवेंशन के ऊपर ध्यान देंगे। तो इस कमीशन ने क्या रिकमेंड करा? इस कमीशन ने बोला कि आप जो वेजेस पे कर रहे हो, आप जो लोगों को काम करने के लिए पैसे दे रहे हो, वो टाइम टू टाइम प्रोवाइड करो, उसको डिले मत करो। ऐसा मत करो कि बंदा आज काम कर रहा हो और आप पाँच महीने बाद उसको पे कर रहे हो, ताकि वो टाइम टू टाइम अपना फूड बाय कर सके और फेमिन के टाइम पे उसको अच्छी सपोर्ट मिल सके। इस कमीशन ने ये क्लैरिफाई कर दिया कि ये स्टेट की जो ड्यूटी है गरीब लोगों को और भूखे लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करना। जो पहले वाली सोच थी गवर्नमेंट की कि लोग प्रोवाइड करेंगे, कि लोग एक दूसरे की हेल्प करेंगे, इस कमीशन ने क्लियरली मेंशन कर दिया कि गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है जो गरीब लोग हैं, जो खाना नहीं खरीद सकते हैं या काम नहीं कर सकते हैं, उनको रिलीफ प्रोवाइड करना ये गवर्नमेंट की ही ड्यूटी बनती है। इस कमीशन ने एक और बढ़िया बात बोली। इस कमीशन ने ये बोला कि रिलीफ ऐसा नहीं कि आप पैसा प्रोवाइड करो, आप रॉ ग्रेन प्रोवाइड कर सकते हो, आप पैसे प्रोवाइड कर सकते हो या कुकड फूड प्रोवाइड कर सकते हो, बट आपको कंडीशन रखनी होगी ये सिर्फ गरीब लोगों के पास जाए। ऐसा ना हो कि आप कुछ पैसे जहाँ कुछ अनाज दे रहे हो वो फिर अमीरों के पास ही पहुंच जाए। आपको जब पुअर हाउसेज में डिस्ट्रीब्यूट करना होगा या रिलीफ कैंप्स में या डिस्ट्रीब्यूट करना होगा। इन्होंने बोला कि जब भी कोई फेमिन स्ट्रक करता है तो जो भी डिस्ट्रेस एरिया, जो भी इफेक्टेड एरिया है, उसको आप सर्कल में डिवाइड कर दो ताकि उसका अच्छी तरह आप मैनेजमेंट कर सको और हर सर्कल को एक कॉम्पिटेंट ऑफिसर के अंडर रख दो। जैसे अभी कोरोना के टाइम पे डीसी एक्ट कर रहे हैं या नोडल ऑफिसर्स। इन्होंने बोला कि ऐसा नहीं है कि आपने फूड डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, आपको जो इफेक्टेड एरिया में उसमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड के ऊपर भी आपको ध्यान रखना होगा कि ये एक्चुअल में गरीबों के पास जा रहा है कि नहीं जा रहा है। तो देखिए कितनी बढ़िया बात करी इस कमीशन ने। इन्होंने बोला कि जब भी कोई फेमिन स्ट्रक करता है तो जो लैंड रेवेन्यू आप कलेक्ट करते हो उसको आप सस्पेंड कर दो। और इवन इस कमीशन ने फर्दर आगे ये बोला कि अगर आपने कुछ रेवेन्यू लिया भी है तो उसको रिमिट बैक करो, आप उसको वापस कर दो ताकि लोगों के पास पैसा आए, वो फूड खरीद सके और इस फेमिन के टाइम पे अपने आप को बचा सके। इस कमीशन ने बोला कि जो भी फेमिन रिलीफ की जो कॉस्ट होगी वो बेयर करेगी प्रोविंशियल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट उसको सेंट्रल असिस्टेंट देगी। देखिए आज कोविड नाइन्टीन के टाइम पे क्या हो रहा है कि जो रिलीफ प्रोवाइड कर रही हैं वो है स्टेट गवर्नमेंट्स, सेंटर उनको एक असिस्ट कर रहा है, उसको पैसे दे रहा है, हर एक स्टेट को कुछ कुछ अमाउंट पैसे दिए हैं जब फूड प्रोवाइड कर रहा है, बट जो एंड डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्टेट के पास ही है। इस कमीशन ने बोला कि अगर एक्सेसिव ड्रॉट कंडीशन है, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ा हुआ है, तो आपके पास फैसिलिटी होनी चाहिए कि आप जो है कैटल्स को माइग्रेट कर सको कहाँ पे, जहाँ पे ग्रासी फॉरेस्ट एरिया अवेलेबल है या जहाँ पे ग्रास अवेलेबल है, ताकि जो कैटल भी बच सके, क्योंकि अगर अच्छे टाइम पे कैटल्स नहीं होंगी तो कैसे काम चलेगा। उन्होंने बोला कि आप अपना डाटा कलेक्ट करो, एक डाटा रखो अपने पास कि जो इंडिया की जो एग्रीकल्चर की कंडीशन है वो कैसी है, ऐसा नहीं है कि आप फेमिन के टाइम पे आप देखो, आपको पहले पता होना चाहिए कि हमारी कंडीशन क्या है, हमारी प्रोडक्शन क्या है, कैसे लोग जी रहे हैं या उनके पास पैसा है कि नहीं है। ये सब डाटा आपके पास पहले कलेक्ट करके रखो। इस कमीशन ने सजेस्ट करा कि आप फेमिन कोड बना के रखो कि अगर कहीं पे भी फेमिन स्ट्रक करता है तो आपका एक एक्शन प्लान होना चाहिए जो पहले प्रिपेयर होना चाहिए। आपको इरिगेशन फैसिलिटी बढ़ानी होगी ताकि जो आपकी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ सके और फेमिन जैसी कंडीशन ना आ सके। आपको एक फेमिन फंड बनाना होगा। आप जब अच्छा टाइम चल रहा है तो एक फेमिन फंड रखिए, हर साल उसमें कुछ पैसा डिपॉजिट करिए ताकि जो अगर कभी फेमिन आता है तो आप उसी फंड से पैसा यूज़ करके लोगों को रिलीफ प्रोवाइड कर सको। तो Stretchy Commission की जो रिकमेंडेशन के ऊपर फेमिन फंड बनाया गया जिसमें एक करोड़ रुपया सेटअप करा गया और फेमिन कोड भी बनाया गया जो 1883 में बनाया गया। इस कोड के चार पार्ट थे। पहले पार्ट में क्या था कि गवर्नमेंट क्या मेयर लेगी जब नॉर्मल टाइम होगा। दूसरा पार्ट था कि रिलीफ कैंपेन कैसे डील कराया जाएगा। थर्ड पार्ट था कि फेमिन के टाइम पे ऑफिसर्स की ड्यूटी क्या होगी, कैसे वो रिलीफ मेयर लेंगे। और फोर्थ पार्ट था कि फेमिन अफेक्टेड जो एरिया है, जो अफेक्टेड एरिया है उसको कैसे हमने डिवाइड करना है, क्योंकि इस कमीशन ने बोला था आप सर्कल में डिवाइड कर दो, आप कुछ पार्ट्स में डिवाइड करो। ऐसा नहीं है कि आप नॉर्थ इंडिया का पूरा का पूरा एक ही सर्कल मान लो, आप उसको स्टेट्स में डिवाइड कर लो, जो सर्कल में डिवाइड कर लो, ताकि जो आप अच्छी तरह उनको रिलीफ प्रोवाइड कर सको। देखिए अभी भी कोरोना के टाइम पे क्या करा गवर्नमेंट ने कि जहाँ पे कोरोना बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है तो उनको रेड जोन में रख दिया है, कुछ को ग्रीन जोन में रख दिया, कुछ को येलो जोन में रख दिया। तो हर एक जोन का एक अलग एक्शन प्लान बनाया गया। जहाँ पे बहुत ज़्यादा कोरोना के केसेस हैं वहाँ पे पूरा शटडाउन कर दिया गया है, जहाँ पे ग्रीन है वहाँ पे कुछ रिलीफ प्रोवाइड करी गई है। तो ये सब कुछ Stretchy Commission ने पहले ही बोल रखा है 1880 में। अब इसके बाद है Lyall Commission 1896। देखिए इतना सब कुछ करने के बाद फेमिन रुक नहीं रहे थे। मैं मैं वीडियो के लास्ट में आपको एक्चुअल रीजन बताऊंगा कि ये फेमिन क्यों नहीं रुक रहे थे। 1896-97 में फिर फेमिन स्ट्रक करता है इंडिया में। तो इस फेमिन में क्या होता है, कहीं कहीं पे ज़्यादा होता है फेमिन, किसी एरिया में कम होता है। बट Stretchy Commission के बाद जो है गवर्नमेंट मशीनरी जल्दी एक्शन में आई क्योंकि फेमिन कोड बन चुका था, तो काफ़ी हद तक जो है रिलीफ अच्छी तरह प्रोवाइड करा गया गवर्नमेंट की तरफ से। अब इसके बाद एक कमेटी बिठाई गई जेम्स लायल की चेयरमैनशिप के अंडर कि अब बताओ कि हमें क्या और करना चाहिए। तो इन्होंने अपने जो प्रेडिसेसर, जो पहले वाले कमीशन ने जो बोला था उसी की तर्ज पे बोला कि आप वही काम करते रहो। इस कमीशन ने स्ट्रेस इरिगेशन फैसिलिटी के ऊपर दिया। इन्होंने ये बोला कि आपकी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ नहीं रही है, आप इरिगेशन फैसिलिटीज़ को बढ़ाओ ताकि जो आपकी एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बढ़ सके, सो that famine की कंडीशन ना आ सके। अब नेक्स्ट कमीशन है McDonnell Commission 900। देखिए 1899 से लेकर 900 तक एक और फेमिन स्ट्रक करता है इंडिया में। तो लॉर्ड कर्जन क्या करते हैं कि मैकडोनल्ड की चेयरमैनशिप के अंडर एक कमेटी बिठाते हैं। इस कमेटी ने जो अपनी रिपोर्ट थी 1901 में सबमिट करी। अब इस कमीशन ने एम्फेसाइज करा कि आपको एक मॉरल स्ट्रेटजी बनानी होगी, आपको जो है पैसे अर्ली डिस्ट्रीब्यूट करने होंगे सीड परचेज करने के लिए और कैटल को परचेज करने के लिए। अगर आपको पता है कि आपके कुएं सूख रहे हैं जहाँ से इरिगेशन हो रही है, तो उनको ठीक करने के लिए आपको पहले से पैसे प्रोवाइड करने होंगे। ऐसा नहीं है कि फेमिन के टाइम पे आप प्रोवाइड करो, आप पहले ही उन चीज़ों को सबको सेट करके रखो कि फेमिन की कंडीशन आए ही नहीं।
इस कमीशन ने ये बोला कि आप एक फेमिन कमिश्नर अपॉइंट करो, जब फेमिन आता है किसी प्रोविंस में तो उसके ऑपरेशन को देखने के लिए एक अलग सी कमिश्नर अपॉइंट कर दो ताकि वो सारा का सारा काम अच्छी तरह देख सके। इन्होंने बोला कि आप ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ को अच्छा करो, जैसे रेलवे और पब्लिक ट्रांसपोर्ट। इन्होंने बोला कि आप एग्रीकल्चर बैंक सेटअप करो, आप इरिगेशन फैसिलिटीज़ बढ़ाओ, आप एग्रीकल्चर के मेथड को इंप्रूव करो तो जो आपकी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा बढ़ सके। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के बाद फेमाइन रिलीफ मेयर जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के ऊपर इंटरेस्ट कर दिए गए, प्रोविंशियल गवर्नमेंट को दे दिए गए 1921 के बाद। ये कंट्री इतनी बड़ी है, इतने इनके डाइवर्स कॉजेज हैं फेमिन के, तो एक तरीके की जो पॉलिसी है वो पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट नहीं हो सकती। अगर आप पंजाब के लिए कोई पॉलिसी बना रहे हो वो वेस्ट बंगाल में लागू नहीं होगी। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी कंट्री होने की वजह से और बहुत ज़्यादा डाइवर्स नेचर होने की वजह से तो इन कमीशन के जो सजेशन थे वो अच्छी तरह इंप्लीमेंट नहीं हो सके। अब हम लास्ट कमेटी की बात करते हैं, John Woodhad Committee. 1942 से लेकर 43 बहुत बड़ा फेमिन स्टक करता है बंगाल में और बहुत ज़्यादा लोग मारे जाते हैं। जॉन वुडहेड की कमेटी सेटअप करी जाती है। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि आप all Indian food council setup करो। इस कमेटी ने रिकमेंड करा कि डिपार्टमेंट ऑफ फूड को एग्रीकल्चर के साथ आप मर्ज कर दो और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए आप कोशिश करो। देखिए, इतने सारे कमीशन और कमेटीज़ के बाद फेमिन रुक नहीं रहे थे। मैंने आपसे वादा करा था कि मैं आपको एक्चुअल रीज़न बताऊंगा ये फेमिन क्यों नहीं रुक रहे थे। देखिए, जब ब्रिटिशर इंडिया में दाखिल हुए तो उन्होंने क्या करा कि इंडिया की जो एग्रीकल्चर है उसको टोटली चेंज कर दिया। 70% लैंड के ऊपर उन्होंने कमर्शियल फार्मिंग स्टार्ट कर दी, जैसे इंडिगो, टी फार्मिंग, और सिर्फ 30% लैंड के ऊपर ही फूड के लिए एग्रीकल्चर हो रहा था। तो देखिए, इतनी बड़ी कंट्री है, 70% लैंड जो आप कमर्शियल फार्मिंग में यूज़ कर रहे हो और 30% जो आप फूड के काम के लिए यूज़ कर रहे हो, तो 30% लैंड पे क्या प्रोडक्शन होगी? 30% पे जो प्रोडक्शन होगी वो पूरा इंडिया नहीं खा पाता था। अगर आप आज भी अपने ग्रैंड पेरेंट्स से बात करोगे तो वो आपको बताएंगे कि जो फूड था वो पूरा साल चलता नहीं था, कम खाना पड़ता था, दो टाइम खाते थे। जिस सिर्फ जब पंजाब में ग्रीन रेवोल्यूशन आया उसके बाद जो है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ी और इंडिया सेल्फ सफिशिएंट हुआ फूड में। जो बंगाल में जो फेमाइन हुआ था 1942-43 में, इसमें क्या हुआ था कि सेकंड वर्ल्ड वार लगी हुई थी और ब्रिटिशर ने क्या किया, फूड को उठाया बंगाल से और आर्मी के लिए भेज दिया और बंगाल के लिए फूड बचा ही नहीं, तो लोग भूखे ही मर गए वहाँ पे। ब्रिटिशर एक ही गलती को दोहराते रहे कि ये सिर्फ एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कम होने की वजह से हो रहा है। नहीं, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कम होने की वजह से नहीं हो रहा था, ये हो रहा था क्योंकि ब्रिटिशर ने 70% के ऊपर जो लैंड थी वो कमर्शियल फार्मिंग में लगा रखी थी और फूड के लिए सिर्फ 30% लैंड के ऊपर ही खेती हो रही थी। So hope now you understand कि कैसे कैसे फेमिन जो कमीशन आए और कैसे कैसे उनकी रिकमेंडेशन रही और कैसे वो इम्प्लीमेंट हुए। So thank you, thank you very much.